दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं सब? आशा करता हूं मस्त होंगे। आज इस वीडियो में एक नई जानकारी आपके लिए लाए हैं जो कि हमने इस चैनल पर आज तक कभी आपको नहीं दी है और शायद ही आपको इतनी सटीक जानकारी पूरे यूट्यूब पर आपको मिल सके। हम बात कर रहे हैं आज हाइड्रोजेल के बारे में। हाइड्रोजेल एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि मार्केट पर अभी उतना प्रचलित नहीं है, शायद आपने इसका नाम नहीं सुना होगा। मैं आज इस वीडियो पर आपको टोटल इसकी जानकारी दूंगा, इस, इसलिए आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि अगर वीडियो को स्किप करते हैं आप या फिर इसको छोड़कर जाते हैं तो आपको अधूरी अधूरी जानकारी मिलती है और आप फिर समझ नहीं पाएंगे कि एक्चुअल में इसका उपयोग क्या है। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हूं राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की। यह आपका अपना चैनल है। इस चैनल पर आपको अगर जो जानकारी दी जाती है यदि वो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इस चैनल पर आपको समय समय पर जो अच्छी जानकारी है वो आपको लाकर देते रहते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी आप कर सकते हैं। बेल आइकन को दबाएं। इस वीडियो पर हम पांच पॉइंटों के आधार पर हाइड्रोजेल के बारे में जानकारी लेंगे। पहले पॉइंट पर हम जानेंगे कि हाइड्रोजेल एक्चुअल है क्या, ठीक है, ये बनता कैसे है। दूसरा हम जानेंगे इस पर कि इसके फ़ायदे क्या हैं। तीसरा इसके नुकसान के बारे में हम जानेंगे और चौथे पॉइंट पर हम जानेंगे कि इसका जो उपयोग है हम अपनी फसल पर कैसे कर सकते हैं। पाँचवें पॉइंट पर हम जानेंगे इसकी कीमत और डोज के बारे में और साथ में हम यही भी जानेंगे कि क्या हमारे खेत पर इसका कोई नुकसान देखने को मिलेगा। ये सारी जानकारी हम इस वीडियो पर कवर करेंगे, इसलिए इस वीडियो को आप जो है रेगुलर देखें, पूरा देखें, ताकि आपको जो है पूरी जानकारी मिले और आप इसका इस्तेमाल अपनी फसल पर कर सकें। हम जानते हैं कि हाइड्रोजेल होता क्या है। दोस्तों हाइड्रोजेल जो होता है वह हमारी जो गंवार फली होते हैं जिसे हम खाते हैं, उस गंवार फली के दानों से निकालकर एक प्राकृतिक पॉलीमर बनाया जाता है। इसका जो कलर है वो सफ़ेद कलर का होता है, बिल्कुल आप जैसे साबूदाना होता है उसी टाइप का आपको देखने को मिलेगा। और इसको जब हम पानी में भिगाते हैं तो यह जो है बड़ा हो जाता है, फूल जाता है और अपने आप से जो है ज़्यादा पानी अपने आप में सोख लेता है। तो इसका अगर उपयोग हम देखा जाए तो इसका जो उपयोग है हम खेती पर करते हैं। आगे हम जानते हैं कि इसका उपयोग हम कैसे करेंगे और इसके हमारे फ़ायदे क्या हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि इसका जो उपयोग है आप सब्जी वर्गीय जितनी भी खेती है उस पर कर सकते हैं। आप गेहूं, धान, मक्का जो भी अनाज वर्गीय फसलें हैं उन पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आप आप बागवानी की खेती करते हैं तो बागवानी पर भी इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अब वो कैसे करेंगे, यदि आप सब्जी वर्गीय खेती करते हैं तो आप क्या करेंगे, जैसे मक्के पर खाद रखते हैं ना, उसी टाइप से आपको जड़ों के किनारे इसको रखना पड़ेगा, ठीक है। और इसको अगर हम अनाज वर्गीय फसलों में इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो हमें जो है इसको छिड़काव करना पड़ेगा। जैसे हम यूरिया छिड़काव करते हैं तो उसी तरीके से यूरिया में मिक्स करके या फिर अलग से भी आप इसका छिड़काव अपनी फसल पर पूरे खेत पर आप कर सकते हैं। अब इसका फ़ायदा क्या होगा? इसका फ़ायदा दोस्तों ये होगा कि जब हम सिंचाई करेंगे या फिर जो बारिश का पानी हमारा वो इस पर पड़ता है तो यह अपने आप से चार सौ गुना पानी अपने आप में सोख के रखता है। आप समझ सकते हैं कितना होता है वो। और जब यह पानी सोख के रखता है और ऐसी स्थिति आती है कि हमारी फसल पर पानी की कमी हो जाती है, यानी सिंचाई हम नहीं कर पाते, या फिर बारिश जब कम होती है और हमारे पौधों पर पानी की जब कमी होती है तो यही जो हमारे दाने होते हैं हाइड्रोजेल के वह फूट जाते हैं और फूटने के बाद जो है पौधों की जड़ों को नमी प्रदान करते हैं, तो फिर पौधा हमारा तंदुरुस्त रहता है। तो ऐसी स्थिति अगर आपके यहाँ है, जैसे राजस्थान के कुछ एरियो पर पानी की कमी हो जाती है, अनाज वर्गीय फसलों में अगर हम देखें तो जैसे गेहूं वगैरह में हम देखते हैं अधिकतर कि आखिरी का जो पानी है वो हमें कम पड़ जाता है। धान में भी ऐसे ही होता है, जो वर्षा आधारित जो हमारी खेती होती है उसके हिसाब से अगर हम देखें तो आखिरी जो पानी होता है जिस समय पर बालियाँ भरती हैं उस समय पर हम देखें तो पानी जो है कम पड़ जाता है। अगर हम बिना मल्चिंग के भी अगर सब्जी की खेती करते हैं तो भी ऐसी स्थिति आती है कि हम अभी सिंचाई कर रहे हैं और पता चला एक घंटे बाद हम जाकर देखते हैं तो वहाँ पर पानी जो है सूख जाता है, यदि आप बिना मल्चिंग की खेती करते हैं गर्मियों के दिनों में खासकर। ठीक है, तो इसका जो उपयोग है एक्चुअल में वहीं किया जाता है जहाँ पर पानी की कमी होती है। अच्छा, इसकी एक खास बात और यह है कि यह अपनी नाइट्रोजन जो भी आप देते हैं ना उसको भी स्टोर करके रखता है, तो पौधे को बाद तक यह उपलब्ध कराते रहता है। तो यह एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। अच्छा, इसकी सबसे बड़ी खास बात यह है कि यह प्राकृतिक है। अब प्राकृतिक होने के कारण क्या होता है कि जैसे ही इसका उपयोग खत्म हो जाता है तो यह मिट्टी पर मिलकर जो है खाद का काम भी करता है और हमारी फसल पर, हमारी ज़मीन पर किसी भी प्रकार के केमिकल का जो प्रभाव होता है उस तरीके का कोई भी प्रभाव देखने को नहीं मिलता है। यानी यह प्राकृतिक पॉलीमर है, ठीक है, बायोडिग्रेडेबल है, यानी यह ज़मीन पर जो है सड़ जाता है और सड़ने के बाद फिर से यह खाद का काम करता है। दूसरी खास बात इसकी यह है कि पच्चीस से तीस दिनों तक यह है जो है कंटिन्यू काम करते रहता है। वही दाने उस पर पानी फिर स्टोर होता है, फिर वही दाने फूटते हैं, जब पानी कम पड़ती है तो फिर से वह स्टोर होके और फिर से यह क्रम जो है चलते रहता है। तो इस तरीके से यदि आप हाइड्रोजेल का इस्तेमाल करते हैं तो अपनी फसल पर जो सिंचाई की कमी होती है, जो पानी की कमी होती है, उसको आप पूरा कर सकते हैं। अब हम जानते हैं कि इसके नुकसान क्या हैं। दोस्तों, यह एक प्राकृतिक पॉलीमर है, इसके कारण जो है इसका कोई भी नुकसान हमें अभी तक देखने को नहीं मिला है, तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर इसका उपयोग कर सकते हैं। अब ये मिलेगा कहाँ, तो यह जो है कई कंपनियां इसकी बनाती हैं, हम कंपनियों का नाम अभी नहीं लेंगे, आप ऑनलाइन इसको सर्च कर सकते हैं या फिर अपने शहर के आसपास जो भी आपका शहर है वहाँ पर आप पता कर सकते हैं कि हाइड्रोजेल किस कंपनी का आपको किस रेट पर मिलता है। कीमत की जहाँ तक अंदाजे की बात है तो कीमत इसकी लगभग चार सौ रुपये से लेकर चौदह सौ रुपये किलो तक आपका मिल सकता है। दोस्तों, हाइड्रोजेल की जो कीमत है वह गंवार फल्ली के रेट के कारण जो है ऊपर नीचे होते रहती है। यदि गंवार फल्ली के रेट नीचे होते हैं तो इसके जो दाम है वो भी आपको नीचे देखने को मिलेंगे, और गंवार फल्ली के दानों को यदि ये रेट ऊपर देखने को मिलेंगे आपको तो फिर इसके रेट भी ऊपर ही आपको मिलेंगे। दूसरा यह जो है कि इंडस्ट्री वगैरह में अगर इसका इस्तेमाल जो होता है उसके जो रेट हैं वो लगभग चौदह सौ रुपये के जी मिलते हैं, लेकिन जो एग्रीकल्चर क्षेत्र में हम जो इस्तेमाल करते हैं इसके जो रेट हैं वो लगभग चार सौ रुपये के जी से लेकर आठ सौ रुपये के जी तक आपको देखने को मिलेंगे। अब रही बात इसका उपयोग हम कितनी मात्रा में करना है, तो जैसे सब्जी वर्ग की खेती है वहाँ पर आप तीन से चार के जी जो है हाइड्रोजेल का इस्तेमाल कर सकते हैं जड़ों के किनारे।
दूसरा, जो आप अनाज वर्ग की फसलें हैं उन पर अगर इस्तेमाल करेंगे तो पाँच से लेकर छः किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको उसका छिड़काव करना पड़ेगा। आप यूरिया वगैरह के साथ जब भी आप यूरिया छिड़कते हैं तो उस समय पर उसमें मिक्स करके और आप उसको छिड़क दें। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि जो नाइट्रोजन की जो मात्रा है वह भी अपने आप में यह स्टोर करके रखता है और पौधों को जैसे ही ज़रूरत पड़ती है तो उसको वह उपलब्ध कराता है। तो ये रहे दोस्तों कुछ हाइड्रोजेल के फ़ायदे। दोस्तों यह पानी में घुलनशील नहीं होता है, बल्कि अपने आप से चार सौ गुना वेट जो है पानी का अपने आप में स्टोर करके वो रखते हैं। इसका जो छिड़काव है आप सूखे खेत पर भी कर सकते हैं, तो आपको इसके नुकसान कहीं देखने को नहीं मिलते हैं। जैसे ही सिंचाई का पानी आता है उस समय पर यह अपने आप में पानी को स्टोर करके रख लेते हैं। दोस्तों इस वीडियो हमने हाइड्रोजेल के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी देने की कोशिश की है। यदि यह वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरीके से जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। और मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय किसान, जय जवान।